आज इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं कि यदि एक सरकारी कर्मचारी की नौकरी में रहते हुए मृत्यु हो जाती है तो उसके फैमिली मेंबर्स को, यानी कि उसकी फैमिली को कौन-कौन से बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, उनके बारे में पूरी जानकारी आपको वीडियो में दी जाएगी। तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। तो आइए शुरू कर लेते हैं यहाँ पर ये वीडियो कि कौन-कौन से बेनिफिट्स यहाँ पर मिलते हैं एक सरकारी कर्मचारी की फैमिली मेंबर्स को। तो सबसे पहला बेनिफिट यहाँ पर मिलता है family pension. तो यहाँ पर सातवें वेतन आयोग की सिफारिशें लागू होने के बाद में यदि एक सरकारी कर्मचारी की मृत्यु हो जाती है सर्विस में रहते हुए, तो उसकी फैमिली को उस सरकारी कर्मचारी की जो लास्ट बेसिक पे थी उसके 30% के बराबर family pension का भुगतान किया जाएगा। और यहाँ पर कम से कम जो family pension है वो नौ हज़ार रुपये से कम नहीं होगी। और इसके अलावा जो अधिकतम family pension है वो यहाँ पर हो सकती है तीस परसेंट ऑफ हाईएस्ट पे, जो कि रहेगी आपकी पचहत्तर हज़ार रुपये से ज़्यादा family pension भी नहीं होगी। तो आप अब ये मान लें कि एक जनवरी 2016 के बाद में न्यूनतम family pension की अमाउंट है नौ हज़ार रुपये और अधिकतम ये है पचहत्तर हज़ार रुपये। तो एक सरकारी कर्मचारी की 30% बेसिक पे के बराबर family pension का भुगतान किया जाएगा सरकारी कर्मचारी के फैमिली मेंबर्स को। उसके बाद में बात आती है यहाँ पर कि जो एनपीएस में कवर सरकारी कर्मचारी हैं, क्या उनको भी family pension मिलेगी? तो यहाँ पर सरकार के द्वारा जो गाइडेंस जारी की गई है उनके अनुसार एनपीएस में कवर सरकारी कर्मचारियों को भी family pension दिए जाने का प्रावधान है, तो उनको भी family pension का भुगतान यहाँ पर किया जाएगा। लेकिन उसके लिए कुछ कंडीशंस हैं, उनके बारे में आपको सेपरेट चैनल पर बता दिया जाएगा। फिर यहाँ पर बात आती है कि exgratia Compensation कितना मिलेगा, मुआवजा यहाँ पर कितना मिलेगा उसके बारे में। तो यदि एक सरकारी कर्मचारी जो कि अपनी ड्यूटी करते हुए यदि उसकी मृत्यु हो जाती है, वो शहीद हो जाते हैं, तो उन्हें कितना पैसा मिलेगा? तो यहाँ पर कहा गया है कि सातवें वेतन आयोग लागू होने के बाद में एक सरकारी कर्मचारी के फैमिली मेंबर्स को 25 लाख रुपए से लेकर 45 लाख रुपए तक मुआवजा यहाँ पर दिया, दिया जाता है। तो इस अमाउंट की कुछ कंडीशन अलग-अलग हैं कि कितना पैसा कब मिलेगा। तो यहाँ पर कहा गया है कि एक सरकारी कर्मचारी की अपनी ड्यूटी करते हुए यदि मृत्यु हो जाती है किसी एक्सीडेंट की वजह से या फिर किसी अन्य वजह से, तो उसे कम से कम 25 लाख रुपए का यहाँ पर मुआवजा, मुआवजा दिया जाएगा। फिर यहाँ पर यदि किसी सरकारी कर्मचारी जो कि अपनी ड्यूटी कर रहा था लेकिन वहाँ पर यदि कोई वायलेंस हो गया, जैसे कि टेररिस्ट अटैक हो गया या फिर कोई एंटी सोशल एलिमेंट की वजह से कोई दंगा फसाद वहाँ पर हो गया और उस दंगे फसाद में सरकारी कर्मचारी की मृत्यु हो जाती है, तब उसकी फैमिली को भी यहाँ पर 25 लाख रुपए का मुआवजा दिया जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर यदि किसी आतंकवादी के खिलाफ कोई यहाँ पर कार्रवाई की जा रही है, मिलिटेंट के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है और उस समय पर सरकारी कर्मचारी की मृत्यु यदि हो जाती है लड़ाई करते हुए, लड़ते हुए, तो यहाँ पर 35 लाख रुपए का मुआवजा दिया जाएगा। और उसके बाद में यहाँ पर कुछ जो स्पेसिफाइड हाई एल्टीट्यूड एरियाज हैं, जो कि खासतौर से सेना के जवानों और जो पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं उन जो उनके जवान हैं उनके लिए ये लागू होता है। और यदि वहाँ पर किसी नेचुरल डिसास्टर की वजह से जवान की शहीद हो जाता है जवान, तो उसकी फैमिली मेम्बर्स को 45 लाख रुपए का मुआवजा यहाँ पर दिया जाता है। और उसके बाद में यहाँ पर किसी वार की वजह से, यानी कि विश्व युद्ध वगैरह की वजह से या फिर किसी अन्य वजह से और यहाँ पर एक जवान शहीद हो जाता है, फिर सरकारी कर्मचारी की मृत्यु यहाँ पर हो जाती है, तो उसकी फैमिली मेम्बर को यहाँ पर 45 लाख रुपए तक का मुआवजा दिया जाता है, यानी कि exgratia Compensation. तो इस तरीके से एक सरकारी कर्मचारी के फैमिली मेम्बर्स को 25 लाख रुपए से लेकर 45 लाख रुपए तक का मुआवजा यहाँ पर दिया दिया जाता है सर्विस के दौरान मृत्यु होने पर। उसके बाद में तीसरा बेनिफिट यहाँ पर आता है डेथ ग्रेचुटी। दोस्तों इसके बारे में चर्चा करने से करने से पहले हमारे आपसे एक अनुरोध है कि यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें। यदि कोई आपका डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएँ। और उसके बाद में डेथ ग्रेचुटी ये तीसरा बेनिफिट है। तो यहाँ पर जो ग्रेचुटी है उसका भुगतान सर्विस जो कर्मचारी है उसकी क्वालिफाइंग सर्विस के हिसाब से किया जाता है, यानी कि जितने दिन की सर्विस उसकी रहेगी उसके हिसाब से ग्रेचुटी का भुगतान सरकारी कर्मचारी के फैमिली मेंबर्स को किया जाता है। तो यहाँ पर यदि सरकारी कर्मचारी की सर्विस एक साल से कम है तो उसके जो मंथली एम्यूलमेंट्स हैं, जैसे कि उसकी पे और da, उसका टू टाइम्स उसे यहाँ पर ग्रेचुटी का भुगतान किया जाएगा। फिर यदि उसका सर्विस एक साल से ज़्यादा लेकिन पाँच साल से कम है तो सिक्स टाइम किया जाएगा। यदि सरकारी कर्मचारी का सर्विस पाँच साल से ज़्यादा लेकिन ग्यारह साल से कम है तो बारह टाइम्स, और ग्यारह साल से अधिक लेकिन बीस साल से कम है तो यहाँ पर ट्वेंटी टाइम्स किया जाएगा। और बीस साल या फिर उससे अधिक की सर्विस यदि कर्मचारी को हो चुकी है तो उसकी फैमिली को यहाँ पर लगभग बीस लाख रुपए तक का जो ग्रेचुटी है उसका भुगतान कर दिया जाएगा। पहले ये एक अमाउंट कम थी लेकिन इसे यहाँ पर बढ़ा दिया गया है। लेकिन कंडीशन यहाँ पर यह है कि 20 साल की सर्विस होने वालों का जो है वो 33 टाइम्स मैक्सिमम यहाँ पर रहेगा एमुलमेंट्स का। और एक जनवरी 2016 से डेथ ग्रेचुटी के अमाउंट को बढ़ाकर 20 लाख रुपए यहाँ पर कर दिया मैक्सिमम। तो ये डिपेंड करेगा कि सरकारी कर्मचारी की सर्विस कितनी हुई है, उसके हिसाब से डेथ ग्रेचुटी का बेनिफिट फैमिली मेंबर्स को दिया जाएगा। तो ये अमाउंट वेरी कर सकती है। उसके बाद में बात यहाँ पर आती है कि जो central government employees group insurance scheme है उसके तहत कितना फ़ायदा मिलेगा उसके बारे में। तो ये यहाँ पर डिपेंड करता है कि सरकारी कर्मचारी कौन से लेवल में था उसके हिसाब से। तो जो सरकारी कर्मचारी लेवल एक से लेकर लेवल पाँच तक आते हैं तो उनका यहाँ पर इंश्योरेंस अमाउंट होता है तीस हज़ार रुपये, उसका भुगतान किया जाएगा। लेवल छः से नौ के बीच में आने वाले को साठ हज़ार रुपये और दस और उससे ऊपर आने वाले को यहाँ पर एक लाख बीस हज़ार रुपये का जो इंश्योरेंस अमाउंट है उसका भुगतान किया जाएगा। और इसके अलावा यहाँ पर जो बेनिफिट्स ऑफ टेबल वित्त मंत्रालय के द्वारा समय समय पर जारी की जाती हैं उसमें जो लमसम अमाउंट जमा हुई है उसका भुगतान भी फैमिली मेम्बर्स को कर दिया जाएगा। तो ये भी यहाँ पर वित्त मंत्रालय के द्वारा हर मंथ टेबल जारी की जाती हैं, उनके हिसाब से सरकारी कर्मचारी के जो फैमिली मेम्बर्स हैं उन्हें और नॉमिनी है उन्हें इसका भुगतान कर दिया जाएगा इंश्योरेंस अमाउंट का। फिर पांचवा यहाँ पर आता है leave encashment, यानी कि सरकारी कर्मचारी के अकाउंट में कितनी लीव है उनका पैसा भी फैमिली मेम्बर्स को मिलता है। तो मैक्सिमम यहाँ पर एक सरकारी कर्मचारी जो है वो 300 दिन की जो अर्जित अवकाश है यानी कि ईएल उसका Encashment यहाँ पर कर सकता है। तो ये भी फैमिली मेम्बर्स को एक पैसा होता है leave encashment का, वो भी यहाँ पर मिलेगा यदि सरकारी कर्मचारी की सर्विस के दौरान मृत्यु हो जाती है उस कंडीशन में। फिर छठा बेनिफिट यहाँ पर आता है अनुकंपा के आधार पर नौकरी, यानी कि Compassionate Ground Appointment. तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण स्कीम है एक सरकारी कर्मचारी की सर्विस में रहते मृत्यु होने पर उसके जो भी फैमिली मेम्बर्स हैं उनको एक नौकरी दी जाती है, जिससे कि फैमिली की आर्थिक हालातों में यानी कि किसी प्रकार की आर्थिक दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़े और फैमिली आराम से अपना जीवन यापन कर सके। तो उसी को ध्यान में रखते हुए कि सरकार के द्वारा अनुकंपा के आधार पर नौकरी दी जाने की स्कीम है, तो इसका भी फ़ायदा मिलता है। और इसके बारे में यदि आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए अनुकंपा नौकरी के बारे में तो उसके बारे में हमारे चैनल पर पहले से वीडियो डाले हुए हैं, आप उन्हें भी देख सकते हैं और उन सभी वीडियो का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये एक बड़ा महत्वपूर्ण बेनिफिट है कि एक फैमिली मेम्बर को यहाँ पर नौकरी दी जाती है। उसके बाद में बात आती है कंपोजिट ग्रांट ट्रांसफ़र ग्रांट, यानी कि यदि सरकारी कर्मचारी का जो फैमिली है वो एक जगह से दूसरी जगह पर रिलोकेट होना चाहता है, यानी कि अपना जगह चेंज कर, करना चाहता है, तो उसे यहाँ पर 20 किलोमीटर तक के डिस्टेंस का जो पैसा है वो सरकार के द्वारा दिया जाएगा। और यहाँ पर ये कहा गया कि उसकी एक महीने की बेसिक पे और ग्रेड पे, यानी कि जो बेसिक पे है उसका वन थर्ड उस फैमिली मेम्बर को कंपोजिट ट्रांसफ़र ग्रांट के रूप में दिया जाएगा। सरकारी कर्मचारी की सर्विस में रहते हुए मृत्यु होने पर यदि फैमिली अपना जो एड्रेस यानी कि जो आवास है वो चेंज करना चाहता है उस कंडीशन में। फिर आठवां बेनिफिट आता है यहाँ पर डीएनएस रिलीफ, जो कि एक महंगाई राहत यहाँ पर है। सरकारी कर्मचारी की मृत्यु होने के बाद में फैमिली को जो family Pension मिलती है उस पर मौजूदा दरों के हिसाब से जो भी महंगाई भत्ता है, महंगाई राहत है, उसका भुगतान किया जाता है। फिलहाल ये दिया जा रहा है बेसिक Pension का सत्रह परसेंट, तो ये एक भी एक बेनिफिट मिलता है फैमिली को। फिर यहाँ पर बताती है जो जीपीएफ में पैसा है उसका भुगतान भी फैमिली मेम्बर्स को यानी कि जो नॉमिनी है उन्हें यहाँ पर कर दिया जाता है। साथ में उस जीपीएफ पर जितना भी ब्याज यहाँ पर इकट्ठा हुआ है, ब्याज एक्यूमुलेट हुआ है, उसका भुगतान फैमिली मेम्बर्स को कर दिया जाएगा। तो ये भी एक महत्वपूर्ण बेनिफिट है जो कि सरकारी कर्मचारी के फैमिली मेम्बर्स को मिलता है। और यदि उसमें से कुछ उन्होंने विड्रॉ किया हुआ है, पहले से विड्रॉ कर लिया, तो उसको भी एडजस्ट यहाँ पर कर दिया जाएगा। लेकिन जीपीएफ का जो पैसा है वो भी फैमिली मेम्बर्स को मिलता है क्लेम करने पर। फिर और दसवां यहाँ पर बेनिफिट है फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस, यानी कि जो सरकारी कर्मचारी उसके जो फैमिली मेम्बर्स हैं जिनको कि family Pension यहाँ पर शुरू हो चुकी है, उनको भी यहाँ पर मेडिकल इलाज करवाने के लिए एक हज़ार रुपये हर महीने के हिसाब से फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस दिया जाता है। तो ये दिया जाएगा उन बेनिफिशरीज को, यानी कि उन फैमिली मेम्बर्स को जो कि नॉन सीजीएचएस कवर्ड एरिया में रहते हैं और वो सीजीएचएस की ओपीडी फैसिलिटी का फ़ायदा भी नहीं ले रहे हैं, तो उन्हें यहाँ पर ये एक हज़ार रुपये फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस का भुगतान किया जाएगा। और उसके बाद में पहले जो जो राशि थी फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस की, ये पाँच सौ रुपये थी, इसे एक जुलाई 2017 से बढ़ाकर एक हज़ार रुपये हर महीने कर दिया गया। तो दोस्तों ये कुछ ऐसे बेनिफिट हैं जो कि एक सरकारी कर्मचारी के फैमिली मेम्बर्स को या फैमिली को मिलते हैं यदि सरकारी कर्मचारी की नौकरी में रहते हुए मृत्यु हो जाती है किसी भी वजह से, तो उसको मिलने वाले ये सारे बेनिफिट्स इस वीडियो में आपको बताए गए हैं। तो जानकारी कैसे लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें आपके दोस्तों के साथ में, जिससे वो भी इस बड़ी अपडेट के बारे में जान सकें। और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें हर एक यूजफुल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।